ये है दुनिया के छे सबसे तेज दर्रार कुट्टें अफगान हाउंड दुनिया के सबसे तेज कुटों के लेस्ट में नमबर छे पर आता है अफगान हाउंड 64 किलोमेटर प्रती घंटे की रेफ़तार के साथ ही एक कुटा अपनी फूर्ती और स्पीड के कारण डॉग रेसिंग के शोके इन लोगों में काफी वसंद किया जाता है अफगान हाउंड आम तोर पर अफगानिस्तान के ठंडे पहाड़ी इलागों में पाई जाती हैं दोस्तों आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें आई बिजन हाउंड दुनिया के सबसी तेज कुटों की लिस्ट में नमबर पांच पर आता है 65 किलोमेटर प्रती घंटे की रफ़तार के साथ आई बिजन हाउंड ये कुट्टे एक जगे पर खड़े होकर 6 फेट उची चलांग लगा सकती हैं स्वभाओ की बात करें तो आई बिजन हाउंड काफी शांत और इंसानों से मिलनसार होती हैं 10 से 12 साल की उमर वाले इस ब्रीट को यदि आप भी खरीदना चाहते हैं तो जनाब ये कुट्टा आपको मातरे 2000 डॉलर यानि कि लगवग 1,4,000 रुपए में मिल जाएगा 69 किलोमेटर प्रतिगंडे की मैकसिमम रफ्तार वाला ये कुट्टा भी ला जौब है एक रिपोर्ट के मुताबिकी कुट्टे इजिप्ट के राजाओं के शिकारी कुट्टे हुआ करते थी इजिप्टे इन किंग्स इस ब्रेट गोईन की स्पीड और इंडिरेंस यानि धेरिये के लिए अपने साथ रखते थी ये कुट्टे रेगिस्तान से लेकर पहाड़ी रास्तों में हर जगया आराम से भागने में शक्षम है 71 किलोमेटर की टॉप स्वीड वाले इन कुट्टों की नसल हंगरी में ओरिजनेट हुई इसलिए इन्हें हंगिरियन पॉइंटर भी कहा जाता है विजला की सबसे बड़ी खुबी ये है कि ये कुट्टे हर टाइम अपने मालिक से चिपके रहती है अब चाहे वक्त मुश्किल हो या फिर मज़िदार कई बार विजला को हंटर डॉक्स का दर्जा भी दिया जाता है लेकिन दोस्तों एक फैक्ट ये भी है कि ये कुट्टे हंटिंग तभी करते हैं जब इनका मालिक खत्रे में हो जैक रसल टेरियर बहुतर किलोमेटर प्रतिगंडे की टॉप स्वीड वाला ये कुट्टा दिखने में जितना क्यूट है उससे कही ज़्यादा फूर्तिला भी है यदि आज की हमारी लेस्ट साइस के माध्यम से काउंट की जाती तो जैक रसल दुनिया का सबसे तेज कुट्टा माने जाता ये ब्रीड काफी जिद्धी किसमे की ब्रीड माने जाती है और साथी ये कुट्टे बहर ज़्यादा भूंगने के लिए भी जाने जाती है ग्रे हाउंड दुनिया के सबसे तेज कुट्टे की यदि बात की जाए तो यहां ग्रे हाउंड का नाम नमबर एक पर आता है 70 किलोमेटर प्रति घंटे की मैक्सिमम स्पीड वाले इस डॉग ब्रीड को स्पेशली डॉग रेसिंग के लिए खरीदा जाता है आम तोर पर यह 70,000 से 3,000,000 रुपए तक मार्केट में बेचे जाती है नेचर की बात करें तो ग्रे हाउंड ड्रेसिंग या अपना काम करने के बाद सोना या आलस में डूबे रहना काफी पसंद करती है तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें थन्यवाद